Hey everyone, let's talk about गर्मियों में खाय जाने वाले सबजियों के नाम English और Hindi में So the first one is लॉकी और लॉकी को हम English में कहते हैं Bottle God, Bottle God Next one is कद्दू, कद्दू और कद्दू को English में कहेंगे Pumpkin Next vegetable है तोरई या फिर इसे जहिंगी या जहिंगा भी कहते हैं और English में कहेंगे Ridge God, Ridge God Next है इसे भी हम तोरई कह सकते हैं या फिर हमारे हाँ लोकल लैंग्विज में इसे नेनुआ कहते हैं और English में कहेंगे Sponge God, Sponge God Next है भिंडी जिसे हम Lady Finger कहते हैं Lady Finger Next vegetable है बैंगन और बैंगन को English में कहते हैं Brinjal ब्रिंजन ये गर्मियों की सीजन में ये सारे सबजी हम जरूर खाते हैं Then next है बोधी जिसे इंग्लिश में कहते हैं Asparagus Beans Next है हरी सीम जिसे इंग्लिश में Green Beans कहते हैं Then इसे हम कहते हैं खेकसा हिंदी में खेकसा कहेंगे और इसकी इंग्लिश होती है Spiny God Next है करेला और करेला को इंग्लिश में कहते हैं Bitter God Then next है जुकीनी इसे इंग्लिश और हिंडी दोनों में ही हम जुकीनी कहते हैं देन है गाजर और गाजर को इंगलिश में कहते हैं कैरूट, कैरूट नेक्स्ट वेजिटेबल है जो गर्मियों में हम जरूर खाते हैं वह है कठल कठल को इंगलिश में कहते हैं जाक फ्रूट, जाक फ्रूट नेक्स्ट है सकरकंद, जिसे इंग्लिश में कहते हैं sweet potato, sweet potato नेक्स्ट वी हाव शिमला मिर्च और सिमला मिर्च को इंग्लिश में कहते हैं capsicum फिर इसे कहते हैं old और old को इंग्लिश में कहते हैं elephant foot yum elephant foot yum next है और भी पेक्ची या फिर कच्चू इसे बहुता है नमों से जाना जाता है और इंग्लिश में टेरो रूट कहते हैं टेरो रूट so that is it for today's video guys if you find this video useful and informative then please hit the like button and also subscribe to my channel thanks for watching bye bye take care